नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 20 फरवरी, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। IIM Bodhgaya के परिसर का आज होगा उद्घाटन। ईएसआईसी के सभी बीमित कामगारों को मिलेगा पहचान पत्र। एक्टर पंकज त्रिपाठी बोले, मेरी छवि में हुआ बदलाव। बिहार सरकार कई कर्मचारियों को दे सकती इंक्रीमेंट। कई कारणों से ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है जब्त। इस व्हाट्सएप हेल्पलाइन से डीप फेक पर कसेगा नकेल। रोहित शर्मा ने ध्रुव जरेल और यशस्वी जायसवाल के लिए पोस्ट की तस्वीर। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Junior Assistant और Clerk के चार हजार एक सौ संतानवे पदों पर निकली भर्ती। Junior Assistant और Clerk के चार हजार एक सौ संतानवे पदों पर राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग द्वारा भर्ती निकाली गई है। आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू है। आवेदन करने के लिए आपको एक महीने तक का समय दिया जाएगा। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए जरूरी है कि आपने बारहवीं पास किया हो। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट और दक्षता परीक्षा के जरिए किया जाएगा। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को देख सकते हैं। IIM Bodhgaya के परिसर का आज होगा उद्घाटन। IIM Bodhgaya को अब विश्व स्तरीय सुविधा मिलेगी। यहाँ भव्य अस्थायी परिसर का आज पीएम मोदी उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा IIT Patna, CUSB, Triple IT Bhagalpur के नवनिर्मित भवन का भी उद्घाटन होगा। इस दौरान बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी भी मौजूद रहेंगे। IIM Bodhgaya में आगे चलकर दी जाने वाली अत्याधुनिक शिक्षा का खास ख्याल रखा गया है। ये छात्र के लिए यहाँ छात्रों के लिए शैक्षणिक सुविधाएं होंगी, साथ ही जिम, बैडमिंटन, फुटबॉल, बास्केटबॉल के प्रावधान के साथ खेल परिसर भी होगा। यहाँ चिकित्सा केंद्र और फैकल्टी के आवास के लिए चार टावर भी है। मालूम हो कि IIM Bodhgaya का रिसर्च के लिए हार्वर्ड बिजनेस स्कूल अमेरिका के साथ टाई अप है। यहाँ के छात्र और छात्राएं अपने जिला, राज्य के साथ साथ पूरे देश का नाम रोशन कर रहे हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे नागी पक्षी अभ्यारण्य के बारे में। यह अभ्यारण्य बिहार के जमुई जिले में स्थित है, जो बिहार के पर्यटन क्षेत्रों में बहुचर्चित अभ्यारण्यों में से एक है। इस अभ्यारण्य को अंतर्राष्ट्रीय दर्जा मिल सके इसके लिए कवायद भी चल रही। यहाँ कई प्रवासी पक्षियों का हर साल जमावड़ा देखने को मिलता है, जिनमें Mongolia, Australia, white cap, redstart, Eurasian thick-knee, giant leafbird जैसी 230 प्रजाति की पक्षियां आती हैं। यहाँ पक्षियों की चहचहाट देखते बनती है। इस अभ्यारण्य में स्थित जलाशय में उगने वाले जलीय वनस्पति फाइटोप्लांटन और जूप्लांटन आने वाले प्रवासी पक्षियों के पसंदीदा भोजन होते हैं। यदि आप सैकड़ों प्रजाति की पक्षियों के झुंड को एक साथ देखना चाहते हैं तो यहाँ आ सकते हैं।
ईएसआईसी ईएसआईसी के सभी बीमित कामगारों को मिलेगा पहचान पत्र। ईएसआईसी के सभी बीमित कामगारों को ई पहचान पत्र दिया जाएगा। वहीं अगर कोई संस्था कर्मचारियों को पहचान पत्र प्रदान नहीं करती है तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल इन्हें नोटिस भेजकर इस बात की जानकारी दी जा रही है। मालूम हो कि 10 या इससे अधिक लोगों को काम करने वाली संस्था में इक्कीस हजार तक वेतन दिए जाने पर ईओसी की सुविधा प्रदान की जाती है। बिहार में चार लाख बीस हजार कर्मचारी इसके दायरे में आते हैं। सोलह लाख अस्सी हजार लाभुकों को ईएसआईसीटी की सुविधा मिल रही है। आपको बता दें कि इसमें उनचालीस हजार नौ सौ छत्तीस संस्थानों में काम करने वालों में सैंतीस हजार छह सौ सतहत्तर महिलाएं शामिल हैं। मालूम हो कि नियोक्ताओं ने आईपी कार्ड बनाया है। सभी लोगों को अब ई पहचान पत्र दिया जाएगा। ऑनलाइन लाभ देने की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है। आईआरसीटीसी आई पे ऑटो पे में टिकट कंफर्म होने के बाद ही कटेंगे पैसे। आईआरसीटीसी आई पे ऑटो पे में टिकट कंफर्म होने के बाद ही पैसे कटेंगे। दरअसल आईआरसीटीसी ने यात्रियों के लिए आसान बुकिंग सेवा आई पे ऑटो पे की शुरुआत की है। इसमें यह सुनिश्चित करना होता है कि पैसे टिकट के पेमेंट के लिए आरक्षित है या फिर इसे कैंसिल कर दिया गया है। इसमें टिकट के कंफर्म करने के बाद पेमेंट की जरूरत पड़ती है। वहीं असफल बुकिंग पर पेमेंट के खोने का खतरा कम होता है। इसमें यात्रियों को टिकट कंफर्म नहीं होने पर पैसे खोने का खतरा नहीं होता है। इसमें रोके गए पैसों को जल्द ही दे दिया जाता है। इसके अलावा यात्री अपने धन को अन्य उद्देश्यों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बिहार के चार स्कूलों में नामांकन शून्य। बिहार में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक एक तरफ स्कूलों का दौरा कर रहे हैं, वहीं चार स्कूलों में बच्चों का नामांकन शून्य है। दरअसल शिक्षा विभाग ने सभी जिलों में संख्यावार छात्र और छात्राओं की सूची मांगी है। इसमें तीन सौ बारह प्रारंभिक स्कूलों में बच्चों की संख्या तीस से भी कम है। मालूम हो कि सभी जिलों की रिपोर्ट प्राप्त हो जाने के बाद राज्य भर के स्कूलों की संख्या साफ हो जाएगी। सभी जिलों से शिक्षा विभाग ने तय फॉर्मेट में रिपोर्ट मांगी है। तीस से कम बच्चों के नामांकन वाले स्कूलों में रोहतास आगे है। यहाँ तिरासी ऐसे सरकारी स्कूल हैं जहाँ तीस से कम बच्चे नामांकित हैं। शिक्षा विभाग के पदाधिकारी के अनुसार स्कूलों में कमरों की संख्या में इजाफा किया जा रहा है। स्कूलों में नए शिक्षकों की भी ज्वाइनिंग हो रही है। इस कारण ही छात्र और छात्राओं की संख्या के आधार पर स्कूलों की सूची मांगी गई है। कई कारणों से ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है जब्त। कई कारणों से ड्राइविंग लाइसेंस को जब्त किया जा सकता है। मालूम हो कि गाड़ी चलाने के दौरान नियमों की अनदेखी करने पर सजा का प्रावधान किया गया है। इसमें आर्थिक जुर्माना के साथ ही लाइसेंस को जब्त करने का प्रावधान है। भारत में मोटर व्हीकल एक्ट है। गाड़ी चलाने के लिए सभी के पास ड्राइविंग लाइसेंस का होना जरूरी है। वहीं गाड़ी चलाने के समय फोन का उपयोग करने से आपका चालान कर सकता है। ट्रैफिक पुलिस अधिकारी अगर चाहे तो आपका लाइसेंस भी जब्त कर सकते हैं। इसके अलावा जेब्रा क्रॉसिंग से पहले गाड़ियों को रोकना चाहिए। इस पर गाड़ी चढ़ाने या गाड़ी की खिड़की खोलकर तेज आवाज में संगीत सुनने, अस्पताल या स्कूल के पास तेज रफ्तार में गाड़ी चलाने में आपका लाइसेंस जब्त हो सकता है। साथ ही आपके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है।
बिहार यूपी पुलिस की आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर हुई बैठक। बिहार और यूपी पुलिस ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर संयुक्त बैठक की है। बक्सर जिले के सिमरी थाना क्षेत्र में ये बैठक हुई है। इस बैठक में चुनाव के पहले की तैयारी पर संयुक्त रूप से चर्चा हुई है। अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी आफाक अख्तर अंसारी ने कहा है कि शांतिपूर्ण चुनाव के लिए सीमावर्ती यूपी थाने के पुलिस के साथ आपसी समन्वय स्थापित करने की जरूरत है। इस बैठक में सूचनाओं का आदान प्रदान, आपसी तालमेल और अपराधियों को पकड़ने को लेकर चर्चा की गई है। साथ ही शराब तस्करी के खिलाफ अभियान चलाने की बात कही गई है। पुलिस के अधिकारियों ने लोकसभा चुनाव में हर मुद्दे को आपस में मिलजुल कर सुलझाने का फैसला लिया है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे अरुण कमल के बारे में। इनका जन्म 15 फरवरी वर्ष उन्नीस सौ चौवन में बिहार के नासरीगंज रोहतास में हुआ था। ये पेशे से पटना विश्वविद्यालय के अंग्रेजी विभाग में प्राध्यापक रहे। लोग इन्हें इनके साहित्यिक लेखन के लिए भी जानते हैं। इनकी कई कविताएं और आलोचनाएं भी प्रकाशित हुई हैं, जिनमें अपनी केवल धार, साबुत, पुतली में संसार और गोलमेज 2009 शामिल है। इन्हें इनके सराहनीय कार्य के लिए कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया जा चुका है, जिनमें भारत भूषण अग्रवाल स्मृति पुरस्कार, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, श्रीकांत वर्मा स्मृति पुरस्कार, साहित्य अकेडमी पुरस्कार आदि शामिल हैं। बिहार सरकार कई कर्मचारियों को दे सकती है इंक्रीमेंट। बिहार सरकार कई कर्मचारियों को इंक्रीमेंट दे सकती है। दरअसल बिहार सरकार इस विषय में विचार करेगी। विधानसभा में वित्त मंत्री सम्राट चौधरी ने इस बात की जानकारी साझा की है। जदयू के विधायक ने इससे जुड़ा सवाल सदन में पूछा था। इस पर सम्राट चौधरी ने कहा कि सरकार सेवानिवृत्त कर्मियों के नेशनल इंक्रीमेंट पर विचार कर सकती है। सरकार ने जानकारी दी है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अध्ययन किया जाएगा। हालांकि फिलहाल केंद्र सरकार ने इसको लेकर कोई आदेश जारी नहीं किया है। आपको बता दें कि जदयू की शालिनी मिश्रा ने सवाल किया था कि उच्चतम न्यायालय ने 11 अप्रैल 2023 को अपने आदेश में केंद्रीय कर्मियों को साल 2023 से इंक्रीमेंट का लाभ देने की बात कही थी, लेकिन बिहार में ये लाभ नहीं दिया जा रहा। वहीं बिहार में उन्नीस सौ छियानवे से हूबहू केंद्रीय वेतनमान और सेवा की शर्तें लागू हैं। बिहार पुलिस को मिली बड़ी सौगात। बिहार पुलिस को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ी सौगात दी है। यहां थानों की इकाइयों के लिए तीन सौ तिरासी वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है। इस दौरान सीएम के प्रधान सचिव दीपक कुमार, मुख्य सचिव आमिर सुबहानी, पुलिस महानिदेशक आर एस भट्टी, गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव सह सीएम के प्रधान सचिव एस सिद्धार्थ सहित वरीय अधिकारी मौजूद थे। पुलिस वाहनों की उपलब्धता से राज्य में पुलिसिंग की कार्य क्षमता में बढ़ोतरी होगी, साथ ही विधि व्यवस्था के संचालन में भी आसानी होगी। आपको बता दें कि सरकार लगातार थानों को अन्य सुविधाओं के साथ साथ गाड़ियां मुहैया करवा रही है। एक्टर पंकज त्रिपाठी बोले, मेरे छवि में हुआ बदलाव। अभिनेता पंकज त्रिपाठी ने कहा है कि अब उनकी छवि में बदलाव हुआ है। पहले उनकी छवि एक ओटीटी एक्टर के रूप में थी, वेब सीरीज मिर्जापुर में कालीन भैया के किरदार ने उन्हें काफी लोकप्रियता दी। कोविड के दौरान सभी अपने अपने घरों में कैद थे। इस दौरान मिर्जापुर ने काफी लोकप्रियता हासिल की थी। इसके अलावा लूडो और कागज जैसे फिल्मों ने भी ओटीटी पर अच्छा प्रदर्शन किया था। इस कारण लोगों के दिमाग में ओटीटी एक्टर की एक छवि बन गई थी। पंकज त्रिपाठी कहते हैं कि वे सिर्फ एक ओटीटी एक्टर नहीं है, बल्कि उन्हें फिल्म ओएमजी टू, फुकरे तीन आदि में देखा जाएगा। आईजी शिवदीप लांडे बोले, कानून से ऊपर नहीं है कोई। तिरहुत रेंज के आईजी शिवदीप लांडे sitamarhi पहुंचे। इस दौरान इन्होंने कहा कि कानून से ऊपर कोई नहीं है और सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। अगर कोई पर्दे के पीछे रहकर ऐसे काम को अंजाम दे रहा है तो उनकी खोज होगी। ऐसे लोग पुलिस से अधिक दिनों तक भाग नहीं सकते हैं। ऐसे लोगों की हर कीमत पर खोज की जाएगी। जिले में कानून का राज है और यहाँ कानून का राज ही रहेगा। दरअसल जिले के कन्हौली थाना क्षेत्र के मोहचट्टी में दो गुटों के बीच विवाद हुआ था। इसके इसके बाद एसपी और एसडीपीओ ने समय पर पहुंचकर माहौल को शांत कर दिया। बिहार में 300 से अधिक फाइनेंस कंपनी के खिलाफ मामला दर्ज। बिहार में 326 फर्जी फाइनेंस कंपनी के खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज किया गया है। वहीं अन्य 323 कंपनियों के खिलाफ ये प्रक्रिया जारी है। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा में उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने ये जवाब दिया है। राजद के विधायक विजय कुमार सिंह उर्फ डब्लू सिंह ने बिहार विधानसभा में ये सवाल किया था। इसका जवाब देते हुए सम्राट चौधरी ने कहा कि मानदंडों का पालन नहीं करने वाले कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई की प्रक्रिया जल्द ही पूरी की जाएगी। सम्राट चौधरी ने ये जानकारी दी कि केंद्र सरकार ने अब निधि कंपनियों के लिए संगठन के नियंत्रण, संग्रह केंद्रों और लाभ वितरण में बदलाव के बारे में प्राधिकरण को सूचित करने को अनिवार्य किया है। प्रदेश के तापमान में हुई बढ़ोतरी। बिहार मौसम विभाग द्वारा मौसम बिगड़ने को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। दरअसल मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश के कई जिलों में 20 और 21 फरवरी को बारिश हो सकती है। हालांकि पश्चिमी विक्षोभ कमजोर पड़ने के कारण प्रदेश में ठंड पहले से कम हुआ है। धूप निकलने के कारण तापमान में वृद्धि भी देखने को मिली। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश तो कई जगहों पर मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन और वज्रपात होने की संभावना भी जताई गई है। प्रदेश में आज का अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री व 28 से 30 डिग्री और न्यूनतम तापमान 14 से 16 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। इस व्हाट्सएप हेल्पलाइन से डीप फेक पर कसेगा नकेल। व्हाट्सएप पर एक समर्पित तथ्य जांच हेल्पलाइन मार्च 2024 में आम जनता के लिए उपलब्ध करवाने की घोषणा मिस इन्फॉर्मेशन कॉम्बैट अलायंस और मेटा द्वारा की गई है, ताकि भ्रामक एआई जनरेटेड फेक कंटेंट और डीप फेक जैसे मामलों से निपटा जा सके। वायरल हो रही गलत सूचनाओं से निपटने के लिए एमसीए मेटा सहयोग एमसीए और उसके स्वतंत्र तथ्य जांचकर्ता और अनुसंधान संगठनों के संबंधित नेटवर्क को तैयार किया जा रहा है। ऐसा करने पर भ्रामक एआई कंटेंट पर नकेल कसने में आसानी होगी। व्हाट्सएप चैट बॉट पर भेजकर यूजर्स इस डीपफेक को चिन्हित करने में सक्षम होंगे।
लोकसभा चुनाव को लेकर जदयू ने अधिकारियों को दिया टास्क। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर जदयू एक्शन मोड में आ चुकी है। इसी कड़ी में जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा ने जिला प्रभारी को आदेश दिया है कि इन्हें लोकसभा चुनाव होने तक अपने प्रभार क्षेत्र में ही प्रयास करना होगा। मालूम हो कि लोकसभा की 40 सीटों पर चुनाव में जीत सुनिश्चित करने के लिए पार्टी के सभी प्रभारियों को आदेश दे दिया गया है। इन्हें जिलाध्यक्ष एवं प्रखंड अध्यक्षों में समन्वय स्थापित करना है और पंचायत अध्यक्षों की मदद से सात सदस्यीय बूथ कमेटी का गठन करना होगा। साथ ही अपने प्रमंडल प्रभारी को इसकी सूचना देनी होगी। पंचायत स्तर पर व्हाट्सएप ग्रुप बनाने को भी कहा गया है। इसके अलावा बूथ स्तर की कमेटी में दो बीएलओ और दो पोलिंग एजेंसी को शामिल करना होगा। बिहार में आज शुरू होगी तेजस्वी यादव की यात्रा। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लोगों के बीच जाएंगे। जनविश्वास यात्रा के जरिए तेजस्वी यादव महागठबंधन के सत्रह महीने के कार्यकाल की उपलब्धि जनता को बताएंगे। वहीं सीएम नीतीश कुमार के विश्वासघात को लेकर भी तेजस्वी यादव बात करेंगे। यात्रा के दौरान तेजस्वी यादव के निशाने पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और भाजपा के नेता होंगे। साथ ही तेजस्वी यादव अपने विधायकों को तोड़ने की भी जानकारी देंगे। आरजेडी ने तेजस्वी यादव की यात्रा का शेड्यूल जारी किया है। muzaffarpur के सकरी सकरा से नेता प्रतिपक्ष अपनी यात्रा की शुरुआत करेंगे। अलग अलग जिलों से होते हुए ये यात्रा एक मार्च को lakhisarai में खत्म हो जाएगी। बता दें कि पहले ये यात्रा उनतीस फरवरी को समाप्त होने वाली थी, इसमें बदलाव किया गया है। बिहार में तीस सीटों पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी एआईएमआईएम। बिहार में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम तीस सीटों पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी। पार्टी इसकी तैयारी में जुट गई है। सीमांचल दौरे के दौरान पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने इसकी घोषणा की है। मालूम हो कि एआईएमआईएम ने kishanganj लोकसभा की सीट पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। वहीं इससे पहले पार्टी के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने घोषणा की थी कि पार्टी kishanganj के अतिरिक्त भी अपने उम्मीदवारों को उतारेगी। अख्तरुल ईमान ने कहा है कि उनकी लड़ाई एनडीए और इंडिया गठबंधन दोनों से ही है। इन्होंने पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की यात्रा पर तंज कसा। अख्तरुल ईमान ने दावा किया है कि उनकी पार्टी इन सीटों पर मजबूती से जीत दर्ज करेगी। सुधाकर सिंह ने कृषि रोड मैप में घोटाले का लगाया आरोप। बीजेपी जदयू ने कही ये बात। बिहार सरकार के पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने कृषि रोड मैप में घोटाले का आरोप लगाया है। इन्होंने सीएम नीतीश कुमार पर सवाल खड़े किए हैं। सुधाकर सिंह का कहना है कि तीन लाख दस हजार करोड़ रुपए कहाँ हैं, इसकी किसी को जानकारी नहीं है। किसानों को नकली बीज दिया गया, इसमें विभाग के अधिकारी शामिल हैं। वहीं इसके बाद मंत्री अशोक चौधरी ने सुधाकर सिंह को गंभीरता से नहीं लेने की बात कही है। इधर भाजपा एमएलसी जनक राम ने कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। अगर घोटाला हुआ है तो उसकी जांच जरूर होगी। सम्राट चौधरी का बयान, तेजस्वी यादव के खिलाफ होगी कार्रवाई। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा था कि बिहार में खेला होगा और हमने उन्हें खिलौना दे दिया। इस बार पूर्व उप मुख्यमंत्री बुरे तरीके से फंस चुके हैं। उन्होंने अपने ऑफिशियल वेबसाइट से कहा था कि जदयू के सत्रह विधायक गायब हैं, इस बात की जांच कराई जाएगी और उसकी कार्रवाई होगी। वित्त मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि पहले बिहार का बजट बाईस हजार करोड़ था, यह बढ़कर दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ पच्चीस करोड़ रुपया हो चुका है। राज्य की स्थिति में सुधार हुआ है। बिहार हर एक क्षेत्र में आगे बढ़ रहा। डिप्टी सीएम ने कहा कि बिहार में जब तक लालू परिवार सत्ता में रहा तब तक एक लाख लोगों को भी नौकरी नहीं मिली है। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शासन में साल 2005 से लेकर 2020 में साढ़े सात लाख लोगों को नौकरी मिली है। राजद और महागठबंधन से रामलला की कल्पना नहीं हो सकती है। रोहित शर्मा ने ध्रुव जुरेल और यशस्वी जायसवाल के लिए पोस्ट की तस्वीर। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने इंडिया बनाम इंग्लैंड के तीसरे टेस्ट मैच में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए युवा खिलाड़ियों की तस्वीर शेयर की है। साथ ही लिखा है कि ये आजकल के बच्चे, इसके बाद ताली बजाने वाली इमोजी भी इसमें शेयर की गई है। कप्तान ने ध्रुव जुरेल और यशस्वी जायसवाल के लिए पोस्ट किया है। ये स्टोरी सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही। आपको बता दें कि सरफराज ने राजकोट की दोनों पारियों में अर्धशतक जड़ा है। वहीं ध्रुव जुरेल ने शानदार विकेट कीपिंग की है। इन्होंने डेब्यू के साथ ही छियालीस रन की शानदार पारी खेली है। चार रन से वह अपना अर्धशतक पूरा करने से छूट गए, जबकि यशस्वी जायसवाल ने दोहरा शतक जड़ा है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के ही दिन कलकत्ता मेडिकल कॉलेज आधिकारिक तौर पर 1835 में खुला था। आज के ही दिन 1846 में अंग्रेजों ने लाहौर पर कब्जा किया था। आज के ही दिन अठारह में रॉयल कलकत्ता टर्फ क्लब की स्थापना हुई थी। आज के दिन वर्ष अठारह सौ अड़सठ में अमृत बाजार पत्रिका का बांग्ला में साप्ताहिक रूप से प्रकाशन शुरू हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में मुंबई के केईएम अस्पताल के डॉक्टर पी के सेन ने हृदय प्रत्यारोपण का पहला ऑपरेशन किया था। आज के ही दिन वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में मुंबई हाई में कच्चे तेल का व्यावसायिक स्तर पर उत्पादन शुरू हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में कन्हार नदी जल पर उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में समझौता हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ सतासी में हिमाचल प्रदेश भारतीय संघ का चौबीसवां राज्य बन गया था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में दूरदर्शन पर खेल चैनल शुरू हुआ था। आज के दिन वर्ष दो हज़ार आठ में रक्षा सौदे में ऑफसेट नीति को मंजूरी मिली थी। आज के दिन वर्ष दो हज़ार नौ में भ्रष्टाचार के आरोप में कलकत्ता हाईकोर्ट के न्यायाधीश सौमित्र सेन के खिलाफ महाभियोग चला था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे पीएम योजना के तहत आधार कार्ड से दिए जाने वाले लोन के बारे में। सोशल मीडिया के जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सही हो ये जरूरी नहीं है। अब इसी कड़ी में लोगों को मैसेज के जरिए कुछ ऐसा भी मैसेज भेजा गया है। इस मैसेज के जरिए दावा किया जा रहा है कि पीएम योजना के तहत आधार कार्ड से दो प्रतिशत सालाना ब्याज पर लोन दिए जाएंगे। साथ ही इस वायरल हो रहे खबर में एक नंबर भी शेयर किया गया है, लेकिन आपको बता दें कि वायरल हो रही ये खबर पूरी तरह से फर्जी है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इस खबर को पूरी तरह से फर्जी बताया है। साथ ही कहा है कि इस तरह के मैसेज पर विश्वास ना करें, इससे आपके निजी जानकारी चुराने के प्रयास किए जा सकते हैं।
बिहार में 500 से अधिक शिक्षकों की जाएगी नौकरी। बिहार में 19 जिलों से पाँच सौ उनहत्तर फरार शिक्षकों को बर्खास्त करने के लिए अनुशंसा हुई है। इसमें से सबसे अधिक तिरपन शिक्षक patna से हैं। वहीं अरवल के दो शिक्षक फरार हैं। इधर दरभंगा में दो हज़ार नौ सौ सतासी तो saran जिले में सोलह सौ छिहत्तर ऐसे टीचर हैं जो स्कूलों से गायब हैं। जानकारी के अनुसार सत्रह हजार से अधिक शिक्षक स्कूलों से गायब हैं। वहीं वहीं इकहत्तर हजार आठ सौ तिरसठ प्रारंभिक स्कूल और नौ हजार तीन सौ साठ माध्यमिक स्कूलों में अप्रैल के महीने के बाद और कड़ी निगरानी में पठन पाठन का कार्य होगा। फिलहाल फरार शिक्षकों के वेतन में कटौती की जा रही है। इनकी वरीयता भी कम हो सकती है। प्रधानाध्यापकों को हर दिन का शैक्षणिक रिपोर्ट देना होगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में पहली बार बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शन ए है भारतीय महिला टीम ने, ऑप्शन बी है थाईलैंड की टीम ने, ऑप्शन सी है श्रीलंका की टीम ने, ऑप्शन डी है इंग्लैंड की टीम ने। इसका सही उत्तर है भारतीय महिला टीम ने। हाल ही में भारतीय लेखा मानकों के कार्यान्वयन पर विशेषज्ञ समिति के पुनर्गठन की घोषणा किसने की है? ऑप्शन ए भारतीय लेखा मानक ने, ऑप्शन बी है भारतीय संधि लेखाकार संस्थान ने, ऑप्शन सी है भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण ने, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण ने। हाल ही में किस महान जैन संत ने 18 फरवरी 2024 को समाधि ली है? ऑप्शन ए है आचार्य विद्यासागर जी ने, ऑप्शन बी है आचार्य गुणधर ने, ऑप्शन सी है तरुण सागर जी ने, ऑप्शन ऑप्शन डी है संत काजी स्वामी ने। इसका सही उत्तर है आचार्य विद्यासागर जी ने। बिहार राज्य के बरौनी में स्थित तेल शोधक कारखाना किसकी इकाई है? ऑप्शन ए है ओएनजीसी की, ऑप्शन बी है भारत पेट्रोलियम की, ऑप्शन सी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम की, ऑप्शन डी है भारतीय तेल निगम की। इसका सही उत्तर है भारतीय तेल निगम की। कपिलांश धातु उद्योग की स्थापना कहाँ हुई है? ऑप्शन ए है बक्सर जिला का राजपुर, ऑप्शन बी है बक्सर जिला के रानीपुर में, ऑप्शन डी ऑप्शन सी है गया जिला के राजपुर में, ऑप्शन डी है पश्चिम चंपारण के तुकमुहा में।
इसका सही उत्तर है बक्सर जिला के राजपुर में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है बिट्टू कुमार, राजीव कुमार, मंटू कुमार, रोशन कुमार, आयात खान, जितेंद्र ठाकुर, रंजन कुमार, राजकिशोर महतो, इकबाल खान, पंकज कुमार दास, संजीव कुमार, गौरी कुमारी, एमडी मोजहीद अहमद, शोभानंद ठाकुर, सादुल्ला पालवी, चिंटू कुमार, छोटू राजा, मोहम्मद इरशाद आलम, अरविंद कुमार मंडल, महफूज आलम, धीरज कुमार, साथी खान, मनीष कुमार यादव, नेहा कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल है, क्या तेजस्वी यादव को बिहार की राजनीति में जन विश्वास यात्रा से फायदा मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।